आप सभी का स्वागत है। और देखिए आप सभी के सामने मैंने इस जगह निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। निफ्टी के चार्ट पे देखिए मार्केट में कैसी ओपनिंग आपको देखने को मिल सकती है, कहां पे बाइंग या कहां पे सेलिंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या साइकोलॉजी लेवल होने वाला है। तो वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते रहिए, चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए सबसे पहले तो हम बड़े चार्ट पर बड़े पैटर्न के बारे में बात करेंगे और बड़े चार्ट पर देखिए बड़े पैटर्न मैं इस जगह आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो देखिए कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा जो काफ़ी क्लियरिटी आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि हाँ भाई मार्केट में आगे क्या करना चाहिए। अब देखिए जैसे कि अगर आप देखोगे तो कुछ समय से देखिए मार्केट इस लेवल को पार नहीं कर पा रहा था, जो कि अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए जो लेवल आपको दिखाई दे रहा है इस लेवल को देखिए मार्केट पार नहीं कर पा रहा था, यानी इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पा रहा था, जो कि कहीं ना कहीं मैं इस जगह लिखना भी चाहूँगा अड़तीस हज़ार अस्सी के देखिए जो लेवल था, अड़तीस हज़ार अस्सी का जो लेवल था इसके ऊपर मार्केट नहीं निकल पा रहा था, ठीक है, यानी इसके हाई पे मार्केट नहीं जा पा रहा था। और नीचे की साइड देखिए इसमें एक सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दे रहा था, जो इस लेवल पे मार्केट कंटिन्यू देखिए इस सपोर्ट पे आता था और इसी जगह से देखिए बाउंस बैक देता था। आज के दिन भी अगर आप देखोगे तो मार्केट इसी लेवल पे आया था और इसी लेवल से इसने बाउंस बैक दिया था, जो कि कहीं ना कहीं सैंतीस हज़ार छः सौ साठ के समथिंग का लेवल था। और इस लेवल को मैंने आपको बताया भी था कि मार्केट इस लेवल पे आता है तो इस लेवल पे हम कहीं ना कहीं बाइंग करने की कोशिश कर सकते हैं, यानी हम अपने सपोर्ट पे बाइंग करने की कोशिश कर सकते हैं। अब देखिए आज के दिन देखिए मार्केट ने जो हाई मारा है वो अड़तीस हज़ार तीन सौ दो के समथिंग का हाई मारा है, यानी अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं मार्केट ने डे हाई पे क्लोजिंग दिया है, क्योंकि आज का देखिए जो इसमें कैंडल बनता हुआ दिखाई दिया ये एक बुलिश कैंडल कहते हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे आपको दो चीज़ें समझना चाहिए। नीचे के लेवल से देखिए अगर आप देखोगे तो नीचे के लेवल से देखिए मार्केट एक बुलिश कैंडल था, ठीक है, नीचे इसका लो दिखाई दे रहा है, ये इसका हाई दिखाई दे रहा है और हाई पे ही इसने क्लोजिंग दिया है, यानी आपका अड़तीस हज़ार तीन सौ दो के समथिंग का इसने हाई पे क्लोजिंग दिया है। तो ये एक अच्छा पैटर्न है कि हाँ भाई मार्केट में अच्छा अच्छा खासा एक वॉल्यूम आपको देखने को मिला और उसी वॉल्यूम के साथ मार्केट ऊपर की साइड दिखाई दिया। अब इसमें नई तेज़ी कब आ सकती है उसके बारे में हम बात करेंगे और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि अब मार्केट में हमको कॉल कहाँ पे बाइंग करना चाहिए या पुट कहाँ पे बाइंग करना चाहिए। और इसी लेवल से देखिए मैंने आज के दिन में जो कॉल दिए थे अपने Telegram चैनल पर उसमें भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला, क्योंकि मार्केट देखिए जब नीचे की साइड आया था तो नीचे की साइड हमको एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी मिला था इस लेवल पर। जिस जगह देखिए सभी लोग इस जगह पुट बाइंग करने की राय दे रहे थे, उसी जगह देखिए हमने इस जगह कॉल बाइंग करने की राय दी थी, अड़तीस हज़ार दो सौ का राय दिया था, क्योंकि लगता था कि मार्केट अड़तीस हज़ार दो सौ तक जा सकता है। और नीचे के लेवल से अगर आप देखो तो मार्केट ने एक अच्छी खासी रिकवरी दिखाई थी और उसके बाद अगर आप देखो तो ज़बरदस्त प्रॉफिट बनता हुआ दिखाई दिया। तो फ्री Telegram चैनल का तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसको जाके आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बिल्कुल फ्री है, कोई भी चार्ज नहीं है।
मार्केट में सबसे इंपॉर्टेंट होता है लेवल। अगर हम लेवल को सही तरीके से वॉच करते हैं तो मार्केट हमको पैसा बना के देता है। अब यहाँ पे देखिए लेवल में कुछ आपको बताना चाहूँगा जो आपको काफ़ी कुछ देखिए इस जगह सिखा सकते हैं और आपको बता सकते हैं। अब आपने देखा होगा कि आज के दिन देखिए मार्केट एक अच्छी खासी तेज़ी दिखाया था, ऐसा नहीं है तेज़ी नहीं दिखाया। नीचे के लेवल से अगर आप देखो तो मार्केट में एक अच्छी खासी तेज़ी बनी थी और मार्केट कंटिन्यू ऊपर की साइड जाता हुआ दिखाई दिया। लेकिन उसके बाद अगर आप देखोगे तो मार्केट कहीं ना कहीं देखिए इस लेवल को पार नहीं कर पा रहा था, जो कि कहीं ना कहीं आपको ये देखने को मिलेगा। और काफ़ी बार देखिए इसने अटैम्प्ट किया था। अगर आप देखो तो यहाँ पे देखिए अटैम्प्ट करता हुआ दिखाई दे रहा था, जो कि अगर हम बात करें इस जगह इस लेवल को मैं लिखना चाहूँगा अड़तीस हज़ार तीन सौ का लेवल था। अड़तीस हज़ार तीन सौ के लेवल को ये ऊपर पार नहीं कर पा रहा था, यानी इसके ऊपर मार्केट नहीं निकल पा रहा था। तो अब हम कैसे इसमें बाइंग कर सकते हैं? अगर ये अड़तीस हज़ार तीन सौ के ऊपर निकलता है, किस कंडीशन में निकलता है, थोड़ा इसको कंसोलेट होने दीजिए, क्योंकि मार्केट देखिए यहाँ से ऊपर जा चुका है। यानी अगर आप देखोगे तो अच्छी खासी इसमें तेज़ी आ चुकी है नीचे के लेवल से और मार्केट एक तेज़ी दिखा चुका है। तो अगर तेज़ी दिखाने के बाद मार्केट थोड़ा साइडवेज भी होता है और साइडवेज होने के बाद अगर ये ऊपर की साइड इसमें ब्रेकआउट देता है अड़तीस हज़ार तीन सौ के ऊपर, तो हम उसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं। बस कंडीशन हमारा इसमें एक ही होगा कि अब की बार जो इसमें कैंडल बनेगा उस कैंडल में देखिए नीचे की साइड ओपनिंग हो लेकिन ऊपर की साइड क्लोजिंग होना चाहिए। यानी मार्केट देखिए आपका इस जगह अड़तीस हज़ार तीन सौ के ऊपर जाना चाहिए और क्लोजिंग देना चाहिए। तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, फिर हम इसमें सीई बाइंग करके चल सकते हैं। फिर हमारा टारगेट क्या होगा तो वो हम मैं आपको बता देता हूँ कि अड़तीस हज़ार तीन सौ के ऊपर हम सीई बाइंग कर सकते हैं, यानी अपने हाई लेवल पे अगर ये जाता है तो उस पर हम सीई बाइंग करके चल सकते हैं। फिर टारगेट की बात करें तो पहला टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा वो इस जगह देखिए अड़तीस हज़ार अड़तीस हज़ार चार सौ का पहला टारगेट होगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो अड़तीस हज़ार पाँच सौ पाँच सौ दस का होगा और लास्ट टारगेट की बात करें तो अड़तीस हज़ार छः सौ बीस का होगा। यानी इन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम कर सकते हैं अगर मार्केट अपने हाई लेवल पे इस जगह निकलता है। और देखिए आज का वीडियो का लाइक एम हम इस जगह रखते हैं 2000 लाइकों का, तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग इसको भी पूरा करोगे। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह Bank Nifty का चार्ट ओपन किया है। Bank Nifty के चार्ट पे देखिए कहाँ पे कॉल या कहाँ पे पुट बाइंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या साइकोलॉजी लेवल होने वाला है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो अगर आप देखो तो यहाँ पे देखिए आपको समझ में आएगा कि मार्केट में देखिए इस जगह जो आपको ओ आई का डेटा आपको दिखाई दे रहा है, इस ओ आई के डेटा में अगर आप देखोगे तो दस लाख तेईस हज़ार के समथिंग का आपको देखिए यहाँ पे दिखाई देगा, जो कि ओ आई का डेटा है। लेकिन अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो आपका देखिए पुट का डेटा है, पुट के डेटा में अगर आप ओ आई देखोगे तो बारह लाख पचासी हज़ार के समथिंग का आपको देखने को मिलेगा। यानी कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका पुट में काफ़ी ज़्यादा हाई ओ आई इस जगह देखने को मिल जाता है। देखिए काफ़ी लोग ये भी कहते हैं कि सर इस जगह देखिए मार्केट ऊपर गया है लेकिन पुट के अंदर ज़्यादा ओ आई हमको क्यों देखने को मिलता है, तो इसके बारे में देखिए मैंने पहले भी काफ़ी बार बताया है कि देखिए मान लीजिए कि आपने किसी पीई को ऊपर की साइड आपने बाइंग किया है, ठीक है, किसी पीई को आपने ऊपर की साइड बाइंग किया है दो सौ रुपये पे, ठीक है, मार्केट आपका नीचे की साइड आ रहा है, इस तरीके से आपका पुट का प्राइस नीचे की साइड आ रहा है और जो आपका मार्केट है वो ऊपर की साइड जा रहा है, ठीक है, जो मार्केट ऊपर जा रहा है लेकिन आपने इस जगह पुट बाइंग करके रखा है। तो जब पुट आपका नीचे की साइड आता है तो लोग क्या करते हैं, इस जगह आए इस जगह उसको देखिए काफ़ी लोग इस जगह एवरेज करते हैं, जैसे कि 200 पे बाइंग किया तो 80 पे एवरेज करेंगे, फिर इस जगह दो सौ एक सौ साठ पे करेंगे, फिर इस जगह 140 पे करेंगे, फिर इस जगह 120 पे करेंगे। तो इसके वजह से इन पे क्या होता है, क्वांटिटी भी ज़्यादा हो जाता है और प्लस हर क्वांटिटी पे इनको क्या देखने को मिलता है, लॉस देखने को मिलता है, जिसकी वजह से देखिए जी आपको जो एवरेज आपको इस जगह क्वांटिटी दिखाई देता है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा दिखाई देता है। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह वन डे का भी चार्ट ओपन किया है। अब देखिए ये काफ़ी लोग तो बात करते हैं कि भाई यहाँ पे ये चीज़ें बाइंग करना चाहिए, लेकिन सेलिंग कहाँ पे करना चाहिए। अब सेलिंग वाला पॉइंट कौन सा सही दिखाई देता है, तो देखिए सेलिंग वाला पॉइंट अगर मैं बात करूँ तो कहीं ना कहीं देखिए अगर इस जगह अगर हम बात करें तो ये सेलिंग का जो पॉइंट हमको दिखाई देता है वो कहीं ना कहीं देखिए मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा सत इस जगह देखिए अड़तीस हज़ार सात सौ पचास, ये हमारा सेलिंग का पॉइंट है। जैसे कि देखिए आपने हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन किया होगा तो यहाँ पे भी मैंने कुछ कॉल दिए थे जिसमें अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला। अगर आप हमारे पेड ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हो तो हमारे लिंक से अकाउंट ओपन कीजिए angel Zerodha Upstox Alice Blue I I F L के साथ और ज्वाइन हो जाइए हमारे पेड ग्रुप में, जिसमें निफ्टी Bank Nifty स्टॉक के कॉल दिए जाते हैं और साथ ही साथ आपको सिखाया जाता है, आपको बताया जाता है। अब देखिए इस जगह जैसे कि मैंने आपको बताया कि ऊपर वाले पॉइंट पे हम इस जगह सेलिंग करके चल सकते हैं, जो कि हमको देखिए कहीं ना कहीं इस जगह सैंतीस हज़ार सात सौ पचास का लेवल हमको देखने को मिलता है। तो इस लेवल पे हम कहीं ना कहीं सेलिंग करके चल सकते हैं ऊपर के लेवल पे। अब देखिए ऊपर के लेवल पे हम सेलिंग कैसे करेंगे, जैसे कि अगर आप देखोगे तो मार्केट में मैं थोड़ा और इसको देखिए जूम करके आपको दिखाना चाहूँगा, जिससे एक एक लेवल आपको काफ़ी क्लियरिटी से इस जगह समझ में आए। अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ऊपर के लेवल पे क्या दिखाई दे रहा है कि ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तो हम ऊपर की साइड सेलिंग करके चल सकते हैं, जो कि मैंने आपको बताया है कि अड़तीस हज़ार सात 750 के लेवल पे हम सेलिंग करके चल सकते हैं, यानी ऊपर के लेवल पे हम पुट बाइंग करके चल सकते हैं। क्योंकि देखिए एक तो हमारा एसएल छोटा होगा और जो हमारा लॉस होने का चांस है वो भी हमको कम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ऊपर के लेवल पे हम सेलिंग करने की कोशिश कर सकते हैं। बस कंडीशन हमारा एक ही होगा कि मार्केट में जो कैंडल बनेगा वो ऊपर की साइड देखिए आपका ओपनिंग दे, ओपनिंग आपको ऊपर की साइड दे, लेकिन आपका क्लोजिंग नीचे ही देना चाहिए। यानी कहीं ना कहीं जो आपकी कैंडल बनना चाहिए वो इस जगह रेड कैंडल बनना चाहिए, ठीक है। रेड कैंडल बनेगा तो उसका मतलब क्या होता है कि हाँ भाई हम ऊपर के लेवल पे सेलिंग करके चल सकते हैं। प्लस आपको देखिए एक और चीज़ पे देखना है कि मार्केट आपका ऊपर ओपन हुआ, यानी इस पॉइंट के आसपास ओपन हुआ। ओपन होने के बाद आपका मार्केट ऊपर थोड़ा कंसोलिडेट करेगा, इस तरीके से कंसोलिडेट करेगा और कंसोलिडेट करने के बाद फिर जैसे नीचे निकलेगा ना तो ये अपने लो को क्या कर देगा, ब्रेक कर देगा। अपने लो को क्या करेगा, ब्रेक करेगा। अब जैसे ही ये अपने लो को ब्रेक करेगा, जैसे मैं आपको बड़े चार्ट पे बताता हूँ, मार्केट ओपन ओपन हुआ, कंसोलिडेट किया और जैसे इसने अपने लो को ब्रेक किया, इसका लो क्या है, जे वाला है। जैसे इसने अपने लो को ब्रेक किया तो हम उसमें क्या बाइंग कर सकते हैं, हम उसमें पीई बाइंग करके चल सकते हैं, यानी हम उसमें पुट बाइंग करके चल सकते हैं। फिर हमारा देखिए टारगेट क्या होगा, तो इस जगह देखिए अड़तीस हज़ार अड़तीस हज़ार सात सौ का पहला टारगेट होगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो अड़तीस अड़तीस हज़ार छः सौ का होगा और लास्ट टारगेट की बात करें तो अड़तीस हज़ार चार सौ पचास का होगा। यानी इन तीन टारगेट के लिए हम मार्केट में काम करके चल सकते हैं। अगर मार्केट ऊपर की साइड हमको मिलता है तो ऊपर की साइड हम सेलिंग भी करके चल सकते हैं। अब देखिए इसका लॉजिक क्या है, आपने देखा होगा कि जो ऊपर की साइड से देखिए आपको सेलिंग करता हुआ दिखाई दे रहा है, तो कहीं ना कहीं इस लेवल पे आपको एक सेलिंग देखने को मिल सकती है, क्योंकि मार्केट ने पहले भी इस लेवल पर कहीं ना कहीं सेलिंग किया है। और आपको पता है कि एफ आई एस अभी कर क्या रहे हैं, एफ आई एस आपके नीचे के लेवल पे बाइंग करने की कोशिश करते हैं, जिसको मार्केट ऊपर की साइड ले जाते हैं और फिर ऊपर के लेवल पे वो कहीं ना कहीं क्या करते हैं कि भाई ऊपर के लेवल पे एक पुट बाइंग करने की कोशिश करते हैं, जिससे उनको देखिए नीचे की साइड जब वो बाइंग करते हैं तो उनको सीई में प्रॉफिट मिलता है और ऊपर के लेवल पे उनको पीई में प्रॉफिट मिलता है। तो अभी देखिए वो दोनों तरफ प्रॉफिट बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ऊपर की साइड भी उनको पीई बाइंग करने का प्रॉफिट मिलता है। चलिए बात कर लेते हैं कि बड़ी तेज़ी और बड़ी मंदी आपको कहाँ से देखने को मिलेगी। तो देखिए यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें आपको समझा देता हूँ। बड़ी तेज़ी तो आपको उसी लेवल से देखने को मिलेगी जो मैंने आपको बता के रखा है कि मार्केट अगर देखिए इस जगह अड़तीस हज़ार तीन सौ के ऊपर निकलता है तो एक आपको बड़ी तेज़ी देखने को मिल सकती है ऊपर की साइड, जिसमें जो तेज़ी आपको देखने को मिलेगी 200 से लेके आपको इस जगह देखिए 350 पॉइंटों की तेज़ी देखने को मिल सकती है, यानी अपने हाई के ऊपर निकलता है जब भी आपको तेज़ी देखने को मिलेगी।
देखिए सेलिंग आपको जब भी देखने को मिलेगी जब मार्केट इस वाले लेवल को ब्रेक करेगा, या मैं बोलूँ इस वाले लेवल को ब्रेक करेगा जब भी आपको एक मंदी देखने को मिलेगी, जो कि नीचे की साइड आपका निकलता है सैंतीस हज़ार छः सौ के समथिंग। यानी अगर हम बात करें तो अभी मार्केट ने कहाँ पर क्लोजिंग दिया, उस लेवल से अगर हम बात करते हैं तो कहीं ना कहीं मार्केट में एक जगह 600 पॉइंट अगर नीचे जाता है और फिर उसके बाद इस लेवल को ब्रेक करता है, यानी अपने लो के लेवल को ब्रेक करता है, जब भी आपको इसमें सेलिंग देखने को मिल सकती है। और जो नीचे सेलिंग देखने को मिल सकती है वो बड़ी सेलिंग होगी, यानी 500 से लेके आपको 600 पॉइंटों की सेलिंग देखने को मिल सकती है। यानी अगर मार्केट अपने लो को ब्रेक करता है तो हमको सेलिंग देखने को मिल सकती है। बाकी लेवल टू लेवल हमको कैसे काम करना वो मैंने आपको बता ही दिया है। बाकी हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज का वीडियो का लाइक एम मैंने आपको बता के ही रखा है कि 2000 लाइकों का है। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कीजिए। आपका मन में जो भी सवाल है मुझे कमेंट कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।